Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए फार्मा स्टॉक। देखिए फार्मा स्टॉक्स को अपनी रडार पे अभी से निकाले मत, यानी कि प्रॉफिट बुक आप कर सकते हो, बट रडार में जरूर रखें। आने वाले छह महीने साल भर के हिसाब से आप रडार में इन स्टॉक्स को रखें, क्योंकि आपने देखा होगा फरवरी से लेके अब तक फार्मा स्टॉक ने आपको माला माल किया है। हाँ, टाइम टू टाइम आप प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल जमीन के नीचे से उठ के काफी ऊपर आए हुए हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग टाइमली आपको देखने को मिल सकती है और आपको भी करनी चाहिए थोड़ा बहुत। लेकिन इनको रडार में जरूर रखें, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए LIC ने 460 करोड़ का माल खरीदा आज की डेट में। Rakesh Jhunjhunwala जी ने कितना खरीदा वो भी देखते हैं। अभी एक स्टॉक की मैं बात कर रहा हूं, और कहीं ना कहीं जिन लोगों ने फरवरी की गिरावट में या मार्च की गिरावट में खरीदा होगा, अब वो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे। तो इस स्टॉक को देखते हैं, समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। अब जिस स्टॉक की तरफ मैं आपको लेके जा रहा हूं, सबसे पहले इसका नाम देखिए, ल्यूपिन लिमिटेड की मैं बात करूंगा। ल्यूपिन का हमने अभी कुछ दिन पहले आपको वीडियो बना के बताया था कि भाई काफी हलचल इसमें देखने को मिल सकती है, और वो हलचल नेक्स्ट डे हमको देखने को मिली। लेकिन अभी भी मैं ये कहूंगा इसमें भी करेक्शन जो चल रहा है वो काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। अब ल्यूपिन के शेयर को आप देखोगे तो ये स्टॉक 46,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, कोई कमी शेयर में नहीं है। लेकिन कहां से उठ के आया है ये, जमीन से उठ के ये शेयर आया है। जरा देखते हैं इसको, जो आंकड़े सामने निकल के आ रहे हैं इनको ध्यान से देखिए। ये नंबर अभी सितंबर क्वार्टर के ये नंबर है। ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि इन नंबर्स में बहुत कुछ बदलाव मुझे देखने को मिला, खास करके LIC इंश्योरेंस कंपनीज के अगर मैं शेयर्स देखूं तो overall three crore fourteen lakh shares insurance companies के मुझे अभी के क्वार्टर में देखने को मिल रहे हैं। और उसमें, उसमें आप ये मान के चलिए कि LIC के एक करोड़ कितना, one crore sixty eight lakh shares. अब आपको क्या, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और इसके अलावा Rakesh Jhunjhunwala जी के मुझे यहाँ पे जो शेयर्स देखने को मिल रहे हैं वो sixty nine lakh forty five thousand shares, one point five three percent की होल्डिंग। ये मुझे इजाफा देखने को मिल रहा है LIC और Rakesh Jhunjhunwala जी के शेयर्स में। ऑल्दो मैं म्यूचुअल फंड के डेटा को कहूं तो म्यूचुअल फंड में आप देख सकते हो पांच करोड़ सत्तर लाख शेयर्स हैं, और फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों का अगर मैं डेटा देखूं तो नौ करोड़ बाईस लाख शेयर्स हैं अभी करंट स्टेट में। लेकिन ये नंबर जब आप इंपॉर्टेंट तब हो जाता है जब इनका कंपैरिजन आप करोगे पिछले क्वार्टर यानी कि जून क्वार्टर से। अब जून क्वार्टर में आपने देखा कि किस तरीके से गिरावट के बाद तेजी देखने को मिली, तो जून क्वार्टर में LIC के पास थे एक करोड़ बाईस लाख शेयर, तो एक करोड़ बाईस लाख से अब कितने चले गए, one crore sixty eight lakh shares. अगर आप सीधे सीधे राउंड ऑफ करके फिगर की बात करूं तो 46 लाख शेयर्स और करंट प्राइस अगर हजार रुपए के प्राइस के हिसाब से हम मान के चले, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आप कर सकते हो, लेकिन हजार रुपए के हिसाब से आप शेयर का प्राइस देखोगे तो आप कहोगे यार 46 लाख शेयर, यानी कि ये तो सीधे सीधे कितना पहुंच गया, 460 करोड़ का माल LIC ने इस क्वार्टर में उठाया है। जरा सोचिए, एक Pharma Share और LIC की इतनी जबरदस्त पंपिंग, 460 करोड़ का माल, बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट ये माल है मैं कहूंगा। और हजार रुपए के हिसाब से मैं अभी आपको रेट बता रहा हूं, और 460 करोड़ एक क्वार्टर में इन्वेस्ट करना किसी एक शेयर में बहुत बड़ा अमाउंट होता है अगर आप देखोगे तो। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala जी की, देखिए Rakesh Jhunjhunwala जी की होल्डिंग इस स्टॉक में आ, कितनी थी, 66 लाख शेयर थी, जो कि 3 लाख शेयर इनके भी बड़े बड़े हैं। और अगर रेट लगाओ आप 800 900 हजार रुपए के हिसाब से लगाओ तो 28-30 लाख के अराउंड, 28-30 करोड़ के हिसाब से माल इन्होंने भी खरीदा है। लेकिन Rakesh Jhunjhunwala की जब शेयर होल्डिंग देखोगे तो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा। देखिए जब गिरावट आती है, मार्च क्वार्टर में गिरावट आई थी, तो Rakesh Jhunjhunwala जी के पास यहाँ पे शेयर्स कितने हो गए थे, बिल्कुल ध्यान से देखिए, झुंझुनवाला जी के शेयर्स मैं आपको दिखा रहा हूं, एक करोड़, आ, ये देखिए कहां गया Rakesh Jhunjhunwala जी के शेयर, sixty eight, 68 लाख शेयर्स इनके पास थे। ध्यान दीजिए, देखिए मार्च क्वार्टर। फिर इन्होंने यहाँ पे गिरावट के बाद जो प्रॉफिट बुकिंग करी थी, यानी कि इन्होंने जून क्वार्टर में 3 लाख शेयर कम किए तो सितंबर क्वार्टर में वापस खरीद लिए। मतलब अब आपको क्या जून क्वार्टर यानी कि जो अप्रैल मई जून ये 3 महीने थे जो तेजी देखने को मिली, तो झुंझुनवाला जी ने प्रॉफिट बुक किया या फिर अपना स्टेक जो है ट्रिम किया था। जैसे इन्होंने हालात बदलते हुए देखे तो इस क्वार्टर में माल उठाया। मतलब बड़े इन्वेस्टर भी हिसाब किताब लगाते हैं, ऐसा नहीं कि एक साथ सारा एग्जिट कर लेते हैं, थोड़ा बहुत उन्होंने एग्जिट किया और यहाँ पे देखा कि चीजें नॉर्मलाइज हो गई है, तो उन्होंने फिर से इस रिसेंट क्वार्टर में जो है माल वहां पे जो सितंबर क्वार्टर में गया है वहां पे खरीद लिया। अगर झुंझुनवाला जी की उससे पहले की इन्वेस्टमेंट आप देखते हो तो 69 लाख शेयर्स के आसपास ही थी, जो कि अब आप कहोगे यार हाँ बीच में धीरे धीरे कम हुई। इवन आप देखोगे तो जून दिसंबर के कंपैरिजन में मार्च क्वार्टर में भी इन्होंने कुछ शेयर बेचे थे, फिर इन्होंने थोड़ा सा शेयर्स जो है प्रॉफिट बुकिंग करी थी जून क्वार्टर में, उसके बाद अब आप देखिए। और अगर कंपैरिजन किया जाए पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में म्यूचुअल फंड वालों के से किया जाए तो 11.94% की होल्डिंग थी, जो कि 12.58% हो गई। ये भी बढ़िया बात है। मतलब इनके पास शेयर थे 5 करोड़ 40 लाख, जो कि बढ़ के 5 करोड़ 70 लाख हो गए। मतलब कि सीधे सीधे भी 25-30 करोड़ का इन 25-30 लाख शेयर यानी कि 250-300 करोड़ का माल म्यूचुअल फंड, अलग अलग म्यूचुअल फंड वालों ने भी उठाया ल्यूपिन के शेयर में। चलिए अब ल्यूपिन के शेयर की तरफ चलते हैं। अब इतनी सारी चीजें हम देख रहे हैं तो ल्यूपिन के शेयर को भी समझने की कोशिश करते हैं, भाई इतना जबरदस्त माल जो उठाया जा रहा है। एक बात ध्यान दीजिए, ल्यूपिन का शेयर क्या जबरदस्त रिटर्न दिया था, लेकिन उसके बाद करेक्शन आई। अब आपको लग रहा होगा यार चीजें बदल रही हैं, ट्रेंड रिवर्स हो रहा है। ये देखिए बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना देखते हुए, चार्ट को देखते हुए, खासकर कि अप्रैल की मंथ की तेजी के बाद देख के सिचुएशन मतलब थोड़ा सा आपको भी लगेगा हाँ यार पॉजिटिविटी सी आ रही है। लेकिन एक बात और आपको दिखा दें यहाँ पे, ये करेक्शन जो थी, जो फार्मा सेक्टर बिल्कुल खत्म पड़ा हुआ था, 2015 से, और वो पॉजिटिविटी अब देखने को मिल रही है। इस पॉजिटिविटी को देखते देखते मैं आपको ध्यान से देखिए, जब ट्रेंड रिवर्स होता है न केवल अप साइड का बल्कि डाउन साइड का भी देखिए, ये शेयर 2100 के लेवल पर उस टाइम पे था। इन दोनों पीक पॉइंट को जब आप देखोगे तो आपको थोड़ा सा लर्निंग जरूर मिलेगी इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेंथ। ये पीक पॉइंट पहला वाला, उसके बाद दूसरा पीक पॉइंट बनता है जिसमें आरएसआई बिल्कुल वीक आपको देखने को मिलती है। साथ के साथ देखिए RSI alone is not sufficient, आप प्राइस एक्शन को भी देखिए वहां पे कि प्राइस एक्शन क्या आपका लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर बनता हुआ दिख रहा है। हाँ जी बिल्कुल बनता हुआ दिख रहा है, जैसे इसने लो ब्रीच किया लोअर हाई आपको बनता हुआ दिखा, और उसके बाद देखिए कैसी सिचुएशन आई। ओवरऑल सिचुएशन बिल्कुल डाउन, और एक ऐसा लग रहा था कि भाई 700 के लेवल से यहाँ पे पॉजिटिविटी आने लग गई थी धीरे धीरे अगर आप ओवरऑल पिक्चर देखो। लेकिन ये मार्च में थोड़ा सा और डाउन चला गया, फरवरी मार्च में, जो कि नॉर्मल पूरी मार्केट थी तो थोड़ा और डाउन चला गया। बट जो ये पूरा का पूरा एरिया देखोगे ना आप, ये 700 से 900 का एरिया बहुत इंपॉर्टेंट एरिया। इसके लिए ऐसा लग रहा है कि बहुत जबरदस्त तरीके से गिरावट आने के बाद एक एक्युमुलेशन जोन बना, उसमें ये हल्के फुल्के डाउन साइड के जो है मैं कहूंगा हल्का डाउन गया और बहुत जल्दी रिकवरी भी देखने को मिली। अब इस स्टॉक को जब हमने फर्स्ट टाइम पे रिकवरी के बाद पकड़ा था, मंथली जो हमारा आ, मैं कहूंगा सेटअप होता है, ये कैंडल देखिए, ये कैंडल देखिए, पानी पीने वाला सेटअप ये था, इसका रेजोल्यूशन, और इसने हमें बढ़िया जंप दिया 880 से सीधे वन थाउजेंड, अ, इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी। अब इन बिटवीन आप पूरी की पूरी इस रैली को देखिए, एक रैली के साथ एक फ्लैट काइंड ऑफ करेक्शन आपको देखने को मिल रही है छोटी सी, फिर से तेजी, फिर से करेक्शन। अब इस करेक्शन का समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिलहाल इन प्रोग्रेस है ये मंथ, अब इन प्रोग्रेस में अब मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पे लेके चलूंगा। छोटे टाइम फ्रेम पे जरा देखिए ध्यान से और समझने की कोशिश कीजिए, बहुत सारी लर्निंग्स आपको यहाँ पे मिलेगी। पुराने डेटा तो आपने देख लिया, पुराने डेटा में रिवर्सल की चीजें आपने देखी कि कैसे रिवर्सल होता है, लोअर हाई लोअर लो की सीरीज आप देखिए, आरएसआई भी आप सपोर्ट के लिए आरएसआई का यूज कर सकते हो, लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात यह लगी जो बियरिश क्रॉस बना था, अभी कुछ दिन पहले, एक आध दिन पहले मैंने इसका वीडियो क्रिएट किया था बियरिश क्रॉस में। चीजों को रिपीट करना मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे जब लर्निंग की बात आती है। देखिए जब आप चीजों को रिपीट करते हो ना टेक्निकल एनालिसिस के में, तभी आप चीजों को और सीखते हो और समझते हो। देखिए ये पॉइंट देखिए, बियरिश क्रॉस से फर्स्ट टाइम बुलिश क्रॉस में ये कन्वर्ट हुआ है, मतलब इतने साल का, 3-4 साल का ये साइकिल जो है अब बदल गया है, दिन बदल गए हैं इसके, इस स्टॉक के दिन बदल गए हैं ये लग रहा है। लेकिन अभी भी आपको छोटी मोटी जो करेक्शंस होगी। अब होता क्या है, कई लोग बहुत, मैं कहूंगा कई लोग बहुत जल्दी करते हैं मार्केट में इन्वेस्टमेंट की। मेरा मानना है कि जल्दी नहीं, पेशेंस रखिए, कोई नहीं। इवन आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में भी खरीदने की कोशिश करो तो पेशेंस रखिए। पेशेंस न केवल सेलिंग में बल्कि बाइंग में भी होती है, और चीजों को पूरा का पूरा टाइम बदलने दीजिए। कई लोग होते हैं, जैसे देखिए आपने सोचा होगा कि हाँ ये गिर रहा है मैं खरीद लेता हूँ, ये गिर रहा है मैं खरीद लेता हूँ। देखिए अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव वाले लोग हो तो हमेशा आपके लिए वीकली फ्रेम एक बहुत बढ़िया फ्रेम होता है। वीकली फ्रेम, वीकली में क्या होता है कि आपको एक बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से सोचने को मिलता है। अगर इसी स्टॉक में देखिए, आप देखोगे तो प्रीवियस हाई जो 800 का लेवल था वो देखिए आप ये नीचे गिर रहा है, आप कैसे खरीदोगे? चार साल से गिरे जा रहा है, गिरे जा रहा है, आपके पास कोई स्टॉप लॉस ही नहीं है। हाँ, आपने देखा भाई रैली आ गई है, अब अगली करेक्शन में मैं इन्वेस्ट करने की सोचूंगा, और आपने फिर उसमें अगली करेक्शन में इसमें इन्वेस्ट करने का प्लान किया। ये करेक्शन कितने टाइम चली, ये पूरी फ्लैट करेक्शन तेजी है। अब देखिए फिर से करेक्शन आपको मिलेगा मौका और फिर से अपॉर्चुनिटी। ऑल दो वीकली में ये बिल्कुल बुल यानी कि बुल्स के इलाके में चला गया, और बुल्स का इलाका आपको पता होना चाहिए भाई, बुल्स का इलाका वहां जहां पे बड़े-बड़े लोग इंतजार करते हैं कि स्टॉक आए। अब सिचुएशन, करंट सिचुएशन अभी जैसा मैंने आपको बताया कि करेक्शन इन प्रोग्रेस है। 1120 का पीक से ये देखिए बिल्कुल 20 ईएमए के नियर सपोर्ट जरूर ले रहा है। हाँ, अगर ये सपोर्ट में ब्रेक आता है तो फिर ये 50 के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा या फिर 920 के आसपास। बट अब सिचुएशन ये है, ये स्टॉक ऑलरेडी अपने 200 एसएमए की लाइन को कब क्रॉस किया था इसने, ऑलमोस्ट 760 के लेवल के आसपास इसने क्रॉस किया था। और आपने देखा कि Rakesh Jhunjhunwala जी ने इस क्वार्टर में जब ये इस रेंज में चला गया था 840 से इस रेंज में, उन्होंने अपना प्रॉफिट बुकिंग किया। इस क्वार्टर में देखिए कौन सा, जून जुलाई, आ, जून जुलाई नहीं, अप्रैल मई जून, जून में इस, इस रेंज में देखिए ये उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की। और मार्च में उसके बाद फिर इन्होंने यहाँ पे देख सकते हो आप जो रिसेंट क्वार्टर गया है जुलाई अगस्त सितंबर का, यहाँ पे फिर हाई प्राइस पे इन्होंने फिर 3 लाख शेयर खरीदे हैं। अब आपको यार उन्होंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया और यहाँ पे खरीद लिया, फिर जैसे जैसे उनको पॉजिटिविटी दिखी उन्होंने फिर से अपना माल 3 लाख शेयर यानी कि 30 करोड़ का माल और खरीद लिया। अब, अब जरा सिचुएशन देखिए कि करंट सिचुएशन क्या कह रही है। करंट सिचुएशन जरूर करेक्शन है, करेक्शन का रिजोल्यूशन मुझे लगता है कि हाँ जैसे जैसे पीक पे जा रहा है और आप देख पा रहे होगे कि टाइम टाइमली यहाँ पे बड़ी बड़ी बाइंग के टावर्स आपको देखने को मिले, जैसा कि ये सेवनटीन्थ, फोर्टीन्थ अगस्त फिर अभी बाइंग देखने को मिली, एटीन सितंबर अभी रिसेंट बाइंग देखने को मिली बड़ी, थर्टीन अक्टूबर, तो बड़े बड़े बाइंग के वॉल्यूम्स आपको जरूर देखने को मिल रहे हैं, जो सिग्नल दे रहे हैं आपको भाई बहुत लंबा भाग सकता है, बट करेक्शंस आएंगी तो उनका रिजॉल्व होना इंपॉर्टेंट है। साथ के साथ स्टॉप लॉसेस मैंडेटरी है। तो फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूं वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.